हैं। हम सेवक हैं, हम सेवक ही ज़िंदगी में बन कर के रहेंगे। चाहे कोई भी ओहदा पार्टी की तरफ से आ जाए, लेकिन सेवा भाव को कभी ज़िंदगी में छोड़ेंगे नहीं और लोगों का मान सम्मान और सेवा। कि अभी कौन सा तंत्र है कि हुड्डा साहब बताएँ कि कौन सा तंत्र आप कह रहे हो, कौन से तंत्र की जीत हुई है? ये लोगों की जीत है, ये छत्तीस बरादरी की जीत है, ये हरियाणा के लोगों की जीत है। हरियाणा के लोगों ने विश्वास किया कि कांग्रेस इस सदमे से बाहर निकले। अभी भी आपने देखा सेशन के दौरान कितनी आपस में जो बातचीत होती थी कि ईवीएम मशीन है, तो इस चीज़ों से बाहर निकलना चाहिए। ये जीत जनता की जीत है कि लोगों से उनका आशीर्वाद इसी तरह से आशीर्वाद मिलता रहे। और परमपिता परमात्मा से मैं कहूँगा कि भी जो आशीर्वाद उन्होंने दिया है, जो विश्वास गोहाना की जनता ने किया है, मैं तो मालिक से परमपिता परमात्मा से यही मांगता हूँ कि उस पर हम खरा उतरे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं K9media और मैं हूं आपके साथ अरुण कुमार। जैसा कि आप सब जानते हैं, गोहाना विधानसभा से जब डॉक्टर साहब चुन के गए तो सीधे ही कैबिनेट मिनिस्टर और उसके बाद लगातार जो है वो गोहाना की सेवा कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, सच बताऊं पर्सनली मुझे बिलीव नहीं था, आप जब कहते थे कि मैं रहूँगा गोहाना में ट्वेंटी फोर इंटू सेवन, लेकिन जब कैबिनेट मिनिस्टर बने तो लगा कि नहीं, अब तो डॉक्टर साहब के कभी-कभी दर्शन होंगे। और आज मुझे पता चला है कि आप बाज़ार में भी, अ, तकरीबन एक किलोमीटर पैदल आए हैं।
देखिए, ऐसा है, ये पहले सबसे पहले तो मैं गोहाना की छत्तीस बरादरी का जनता का तहे दिल से मैं इसलिए कह रहा हूँ कि भाई एक महीना हो जाए, दो महीने हो जाए, चाहे सारी उम्र बीत जाए, इतना बड़ा काम इन्होंने किया है सारी जनता ने मिलकर के, जो आशीर्वाद दिया है। और सबसे बड़ा आशीर्वाद तो गोहाना में पहली दफ़ा कमल का फूल खिलाने का काम गोहाना की जनता छत्तीस बरादरी ने किया। मैं बहुत तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। गोहाना की जब बोलता हूँ तो पूरा क्षेत्र की बात करता हूँ, असेंबली सेगमेंट की बात करता हूँ, जिसमें गोहाना शहर भी, हमारे गांव भी आते। रही बात, देखिए मैंने पहले भी कहा था, हम सेवक हैं, हम सेवक हैं, हम सेवक ही ज़िंदगी में बन कर के रहेंगे। चाहे कोई भी ओहदा पार्टी की तरफ से आ जाए, लेकिन सेवा भाव को कभी ज़िंदगी में छोड़ेंगे नहीं और लोगों का मान सम्मान और सेवा। रही बात आगे, देखिए आप लोगों के सबके आशीर्वाद से ये मंत्री का जो पद मिला है, मोदी जी के नेतृत्व में अमित शाह जी, नड्डा जी, नायब सैनी जी, मनोहर लाल खट्टर जी, इस सब के नेतृत्व में जो ये पद मिला है, उसको मैं इतना ही कहूँगा कि भाई उसके साथ साथ गोहाना की जनता के लिए जितना भी बनेगा पूरी पूरी सेवा करेंगे। अब आप देखें, जैसे अभी इसमें हमारे इसमें शुगर फैट, शुगर भी मिल भी सारी आती है और हरियाणा के अंदर सरकारी जो है, कोऑपरेटिव सरकारी जो है, दस के करीब जो है शुगर मिल्स हैं, तो सबका आज करनाल का किया है, उसके बाद सोनीपत का आएगा, गोहाने का आएगा, रोहतक, तो जाना हर जगह पड़ेगा, आप समझते। लेकिन गोहाना की जनता को ये कभी नहीं लगेगा कि डॉक्टर arvindsharma की कोई कमी है, वो बिल्कुल बराबर। अब इन्होंने आशीर्वाद इतना दे दिया, अब मैं बताओ क्या कर सकते हैं भाई <laughs> कि मंत्री भी जो बनाया कि नहीं कि आशीर्वाद से है।
अच्छा डॉक्टर साहब, लोगों के बीच जा रहे हैं, किस तरह की बातें हो रही हैं, क्या कुछ समस्याएं आ रही हैं, कुछ दबी हुई बातें भी आ रही हैं कि इतने सालों से हम इस चीज़ के इंतज़ार में थे।
देखिए देखिए वो तो इसमें तो कोई शक है ही नहीं, लोगों को बहुत विश्वास और बहुत ही ये कि मान करके चलो एक ऐसा विश्वास पार्टी पर, मोदी जी पर और कमल के फूल पर जो विश्वास किया है। रही बात समस्याओं की, बातों की, समस्या ये विकास का पहिया चलता रहता है। आप जहाँ भी जाओगे, जिस वार्ड में भी जाओगे, खूब काम हो रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। हमारे नगर परिषद ने खूब अच्छा काम किया है और आगे भी करते जा रहे हैं सब मिलकर के। और इसमें फिर भी कितना भी हम काम करते हैं, कोई ना कोई बात आ जाती है। जैसे आज मैं गया तो वार्ड तेईस में, कौन सा वार्ड तेईस था ना जो अंबेडकर वाले, तेईस वार्ड में अंबेडकर भवन है, उसकी थोड़ी सी हालत बताई, तो कुछ ना कुछ बातें निकल करके आते हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के नाम से जो भवन है, तो ऐसे जब जाएंगे तो पता लगती हैं चीज़ें। तो काम खूब हुआ है, लेकिन काम फिर भी हम और ज़्यादा और आगे बढ़ करके काम करेंगे।
हाल ही में सेशन चल रहा है और सेशन में एक बात देखने को मिली, भूपेंद्र सिंह हुड्डा जब बोले तो उन्होंने कहा कि ये लोकतंत्र नहीं है, तंत्र की जीत हुई।
तो तुमने देखा नहीं मैंने क्या कहा, आपको पता है डॉक्टर arvindsharma ने क्या कहा कि अभी कौन सा तंत्र है, कि हुड्डा साहब बताएं कि कौन सा तंत्र आप कह रहे हो, कौन से तंत्र की जीत हुई है। ये लोगों की जीत है, ये छत्तीस बिरादरी की जीत है, ये हरियाणा के लोगों की जीत है। हरियाणा के लोगों ने विश्वास किया कि भारतीय जनता पार्टी है जो छत्तीस बिरादरी का, जो किसानों का, छोटे व्यापारी, बड़े व्यापारी, हमारे एससी, बीसी, ओबीसी नौजवानों का, कर्मचारियों का, इनका अगर ध्यान रख सकती है तो भारतीय जनता पार्टी है। बुजुर्गों का, महिलाओं का, स्वतंत्रता सेनानी, खिलाड़ियों का, हर एक तबके का अगर ध्यान रख सकती है तो भारतीय जनता पार्टी है। इसी विश्वास पर भारतीय जनता पार्टी को तीसरी बार जो है लोगों ने सरकार बनाई, हमारे नायब सैनी जी मुख्यमंत्री बने। तो सारा है उनको, मैं तो कहता हूँ कि कांग्रेस इस सदमे से बाहर निकले। अभी भी आपने देखा सेशन के दौरान कितनी आपस में जो बातचीत होती थी कि ईवीएम मशीन है, तो इस चीज़ों से बाहर निकलना चाहिए। ये जीत जनता की जीत है, भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व।
एक बात थी डॉक्टर साहब, जिस तरह से बातें चल रही थी कि बस कांग्रेस सत्ता में आने वाली है, तो इस दौरान कुछ कर्मचारी अधिकारी जो है आपको पता चला होगा कि वहाँ हाजिरी भरने लगे थे, क्या ऐसे कर्मचारियों पे आपकी नज़र है, ऐसे कार्यकर्ताओं पे आपकी नज़र है?
देखिए, ऐसा है, ये सिलसिला चलता रहता है, नहीं समझे, चलता रहता है। हमारी नज़र तो विकास पर है कि किस तरह से विकास का पहिया और तेज़ी से चले, और ये सरकार, प्रशासन, संगठन ये बातें देखता है, लोग बाग विचार करते हैं, लोग बाग बताते भी हैं, और इसमें पूरी जागरूकता है सारा चीज़ करके।
बीजेपी का जो वर्कर है वो कहीं ना कहीं पहले जो था वो थोड़ा ये महसूस करता था कि उसकी थोड़ा सा ये होता है, लेकिन अब क्या इस चीज़ को बारीकी से आप लेंगे कि बीजेपी वर्कर का हर काम होगा?
देखिए, ऐसा है, जो कामों की जहाँ तक बात है, कामों के साथ साथ कार्यकर्ताओं का मान सम्मान, ये तो मैं तो कहता हूँ कि जो जायज़ काम है, जायज़ का मतलब जो होने वाला काम है, वो काम नहीं रुकना चाहिए। और उस काम के लिए मैं अफसरों से भी मैंने ये कहा है, गोहाना के, सोनीपत के अफसरों से भी, कि भी कोई भी कार्यकर्ता है उसका जायज़ काम, उसका सम्मान भी होना चाहिए, उसकी बात भी सुनी जानी चाहिए और ईमानदारी के साथ उसका काम हमें निपटाना चाहिए। उसका कर
गोहाना के लोगों से कुछ कहना चाहेंगे विशेष?
गोहाना के लोगों से उनका आशीर्वाद इसी तरह से आशीर्वाद मिलता रहे, और परमपिता परमात्मा से मैं कहूँगा कि भी जो आशीर्वाद उन्होंने दिया है, जो विश्वास गोहाना की जनता ने किया है, मैं तो मालिक से, परमपिता परमात्मा से यही मांगता हूँ कि उस पर हम खरा उतरे, उस पर हम पूर्ण उतरे।
Thank you thank you. ये तस्वीरें आप लाइव देख पा रहे हैं। आज डॉक्टर arvindsharma।